हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। इस वीडियो में फिटिंग शर्ट की कटिंग किस तरह से करते हैं देखेंगे। शर्ट का नाप देख लेते हैं, लंबाई साढ़े सत्ताईस, सीना सड़तीस, शोल्डर अट्ठारह, बाजू पच्चीस और कॉलर है चौदह इंच। तो इस तरह से कपड़े को डबल करके यहाँ पर फोल्ड करके बिछाएंगे। कपड़ा को सीधा करने के लिए इस तरह से लाइन करेंगे। शर्ट की लंबाई है साढ़े सत्ताईस तो एक इंच प्लस करेंगे और साढ़े अट्ठाईस इंच पे लंबाई का निशान लगाएंगे। एक निशान और लगा लेंगे। प्लेट के लिए पौने दो इंच लेंगे। इसके बाद शोल्डर डाउन करेंगे। शोल्डर है अट्ठारह इंच तो यहाँ पर सवा दो इंच डाउन करेंगे। इसके बाद आर्म होल का निशान लगाएंगे। सीने का चौथा हिस्सा होगा सवा नौ इंच, लेकिन हाफ इंच माइनस करेंगे और पौने नौ इंच पे आर्म होल का निशान रखेंगे। और यहाँ पर पेट का निशान लगाएंगे सोलह इंच पे। कॉलर है चौदह इंच तो ढाई इंच लेंगे। एक निशान और लगाएंगे और ऊपर से नीचे लगाएंगे ढाई इंच। इसके बाद शोल्डर का निशान रखेंगे। शोल्डर का हाफ होगा नौ इंच तो यहाँ पर हम नौ इंच पे निशान लगाएंगे। इसके बाद हाफ इंच मार्जिन का लेंगे। इसके बाद यहाँ पर भी हम शोल्डर का हाफ निशान लगाएंगे नौ इंच, ये देखिए यहाँ से, और हाफ इंच अंदर की तरफ निशान लगाएंगे। यहाँ पर सीने का निशान लगाएंगे। सीने का चौथा हिस्सा सवा नौ और पौने दो इंच लूजिंग देंगे क्योंकि ये फिटिंग की शर्ट है, तो यहाँ पर लगाएंगे ग्यारह इंच पे। इसके बाद जितना हम सीने पे निशान रखे हैं देखिए ग्यारह इंच, तो यहाँ पर हम हाफ इंच माइनस कर लेंगे और साढ़े दस इंच पे निशान रखेंगे पेट में। इसके बाद बॉटम में हम जितना सीने पे निशान लगाए हैं उतना ही निशान लगाएंगे ग्यारह इंच पे। इसके बाद बॉटम से सीना तक जब शेप देंगे तो राउंड फंटी से देंगे। ये देखिए सबसे पहले हम पेट से सीना तक शेप देंगे इस तरह से। इसके बाद राउंड फंटी पलटी करेंगे और बॉटम से पेट तक शेप देंगे।
बॉटम से ऊपर की तरफ़ दो इंच पे निशान लगाएँगे ओपन शेप देने के लिए और इस तरह से हम ओपन शेप दे देंगे। इस तरह से हाफ़ इंच पे निशान लगाएँगे दबाव के लिए और आर्म होल को इस तरह से राउंड करेंगे, कॉलर को भी राउंड करेंगे इस तरह से। यहाँ पर कट लगाएँगे प्लेट के पास ताकि स्टिचिंग के समय आसानी हो। इसके बाद बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। ये जो तिरछा है इसको हम सीधा कर लेंगे लाइन करके। इसके बाद जितना हम फ्रंट में सीने का निशान रखें उसमें हाफ इंच माइनस कर लेंगे। तो यहाँ पर हम साढ़े दस इंच पे निशान लगाएँगे। तो इसी तरह से निशान लगाएँगे हाफ इंच माइनस करके। उसके बाद इस तरह से पकड़ेंगे जहाँ पर निशान लगाए हैं और इस तरह से डबल फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पर कपड़े को सीधा करने के लिए लाइन कर लेंगे। इसके ऊपर फ्रंट पार्ट को रखेंगे और यहाँ पर सबसे पहले हम बैक डाउन का निशान रखेंगे। तो यहाँ पर हम रखेंगे साढ़े तीन इंच, आप चाहे तो दो इंच ढाई इंच कुछ भी रख सकते हैं। इस निशान को ये देखिए किनारे पे रखेंगे जहाँ पर लाइन किए हैं, ये देखिए इस तरह से। इसके बाद बैक में शोल्डर का निशान लगाएँगे। तो शोल्डर का हाफ नौ inch plus half inch margin का तो साढ़े नौ इंच। यहाँ पर सेंटर का कट जरूर लगाएँ। इसके बाद बाजू की कटिंग करेंगे।
तो यहाँ पर हम बाजू की कटिंग करेंगे, इस तरह से डबल करके फोल्ड करके बिछाएँगे। उसके बाद एक बार और फोल्ड करेंगे, फोर फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। यहाँ पर भी कपड़े को सीधा करने के लिए लाइन करेंगे। बाजू की लंबाई है 25 इंच, तो इसमें एक इंच माइनस करेंगे और यहाँ पर 24 इंच पे निशान लगाएँगे, क्योंकि यहाँ पर हम दो इंच का कप रखेंगे। आर्म होल को डाउन करेंगे साढ़े तीन इंच और आर्म होल रखेंगे पौने नौ इंच। ये देखिए यहाँ से पौने नौ। इसके बाद ये देखिए हम मोरी रखेंगे साढ़े पाँच इंच। इसके बाद राउंड फंटी लेंगे और आर्म होल से मोहरी तक इस तरह से शेप देंगे राउंड करते हुए। यहाँ पर भी इस तरह से हम राउंड करते हुए इसको शेप दे देंगे। यहाँ से दो पल्ले उठाएँगे, दो पल्ला नीचे रहेगा और इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। और यहाँ पर हम नाखून से इस तरह से निशान लगाएँगे। ये देखिए अच्छे से निशान बना लेंगे। इसके बाद चाक पट्टी का निशान लगाएँगे यहाँ पर, तो यहाँ पर लेंगे साढ़े पाँच। और यहाँ पर जहाँ पर निशान बनाए हैं वहाँ से हाफ इंच अंदर की तरफ कटिंग करेंगे। एक साइड को डाउन करेंगे। इसके बाद शोल्डर की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम शोल्डर की कटिंग करेंगे। ये देखिए डबल करके यहाँ पर फोल्ड करके बिछा लेंगे। यहाँ पर डबल शोल्डर की कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हम डबल करके यहाँ पर फोल्ड कर लेंगे। तो सबसे पहले हम शोल्डर की चौड़ाई रखेंगे। हमने बैक को डाउन किया था साढ़े तीन, तो यहाँ पर दो इंच प्लस करेंगे और साढ़े पाँच इंच रखेंगे शोल्डर की चौड़ाई। सेम निशान यहाँ पर लगाएंगे साढ़े पाँच।
शोल्डर की लंबाई रखेंगे नौ प्लस हाफ इंच, साढ़े नौ इंच। यहाँ पर भी लगाएंगे साढ़े नौ इंच पे निशान। इसके बाद यहाँ पर हम दो सूत एक्स्ट्रा लेंगे और यहाँ पर हम कॉलर का निशान रखेंगे। तो यहाँ पर हम दो सूत प्लस करके निशान लगाएंगे पौने तीन इंच पे। यहाँ पर भी निशान लगाएंगे। इसके बाद ऊपर की तरफ डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे क्योंकि कॉलर चौदह इंच है। यहाँ पर सेंटर का कट जरूर लगाएं। ये देखिए नीचे की तरफ भी लगाएंगे कट। तो इस तरह से दोस्तों डबल शोल्डर की कटिंग आसान तरीके से कर सकते हैं। इसको हम कट करके अलग कर लेंगे।